हेलो स्टूडेंट, उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग बहुत ही खुश होंगे, क्योंकि लगभग यहाँ पर रिजल्ट तय हो गया कि किन लोगों की यहाँ पर नौकरी होने वाली है, है ना। तो अब बारी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे कैसे होगा, यानी इसे ही हम लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काउंसलिंग कहेंगे, ठीक है। ये कैसे होगा, अब इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा, किन-किन बातों को हम लोगों को ध्यान में रखना है, इन सभी चीज़ों को जानकारी लेना आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस नोटिस के माध्यम से आप लोग सब कुछ समझना है। चलिए, अगर आप लोग समझ ली हो पढ़ पढ़ करके नोटिस अपने से तो बहुत बढ़िया। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो एक बार इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हाँ, जो स्टूडेंट समझ लिए हैं फिर भी इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा। क्या होगा, 10 मिनट 15 मिनट टाइम लगेगा वही ना, लेकिन हो सके कि कुछ चीज़ छूट गया होगा और मेरे द्वारा आप लोग समझ जाओगे तो आपके लाइफ के लिए बेहतर होगा। क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक ऐसा चरण होता है, एक ऐसा यहाँ पर स्टेप होता है जिस स्टेप में थोड़ा सा भी गड़बड़ी आपको दिक्कत पहुँचा सकते हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग सावधानी से कीजिए और बढ़िया से आप लोग नौकरी लीजिए, ठीक है। चलिए <coughs> एक एक पॉइंट हम आपको समझाने का वादा किया था पिछले वीडियो में, मैं एक एक पॉइंट आपको समझा देता हूँ। चलिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें करेंगे। एएनएम पोस्ट के लिए है, इतना तो सब लोग जानते हैं। विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस ये भी जानते हैं। और जिन कैंडिडेटों का परीक्षा पाँच दो एक दो हज़ार चौबीस है ना, यानी कि पाँच से लेकर के बारह जनवरी के बीच हुआ था, तो इन सभी कैंडिडेट जो परीक्षा दिए थे उसका परीक्षा अंक वेबसाइट पर डाल दिया गया, जो कि परीक्षा का अंक यानी कि स्कोर कार्ड आप लोग देख लिए होंगे, जो कि आप लोग कह रहे थे कि सर फेक है, फेक है, आप गलत न्यूज़ फैला दिए। लेकिन हम आपको पहले बता दिए थे कि भाई ये फेक नहीं है, वेबसाइट पर आएगा, थोड़ा विलंब से आएगा। देखिए आ गया ना वेबसाइट पर, तो वही चीज़ है, जानकारी रहता है तो हम अपडेट देते हैं, नहीं रहता है तो नहीं देते हैं, अपने मन से क्यों देंगे भाई जानकारी, है ना। तो <coughs> ये चीज़ था, आखिर तक शाम तक में आ ही गया वेबसाइट पे। तो स्कोर कार्ड भी आपने देख लिया, जिसे आप लोग लॉगिन करके देखने के लिए कहा गया था, आपने देख लिया। अब यहाँ पर जो स्कोर कार्ड दिया गया उसमें दो चीज़ किया गया है। दो चीज़ क्या किया गया है, एक किया है योग्य, एक में योग्य है और दूसरा अयोग्य है, यानी कि इंग्लिश में लिखा है क्वालिफाइड और डिसक्वालीफाइड। तो जो कैंडिडेट क्वालिफाई है, यानी कि जो योग्य कैंडिडेट है, क्वालिफाई है, उसी कैंडिडेटों को काउंसलिंग में बुलाया गया है। <coughs> ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पर आप लोग कह रहे हैं कि नोट एक में, नोट एक में क्या कह रहा है कि जो विज्ञापन में संशोधन किया गया था लिखित परीक्षा, उसमें न्यूनतम अंक तय किया गया था। न्यूनतम अंक से जो कैंडिडेट नीचे हैं उसे अयोग्य यानी कि नोट क्वालिफाइड किया गया है, अयोग्य किया गया है यानी कि नोट क्वालिफाइड कर दिया गया, डिसक्वालीफाई कह सकते हैं, नोट क्वालिफाइड कह सकते हैं। जिसमें न्यूनतम अंक बत्तीस आप लोग पिछले नोटिस के माध्यम से आपने देखे थे, इतना विभाग के द्वारा रखा गया था। अब इससे नीचे जो भी स्टूडेंट अंक लाए हैं उसे नोट क्वालिफाइड के श्रेणी में रखा गया। अब यहाँ पर जो क्वालिफाइड है उन्हीं को बुलाया गया। अब दुर्भाग्यवश समझिए या फिर जैसे भी समझिए कि टोटल परीक्षा में छियालीस हजार आठ सौ बासठ कैंडिडेट यहाँ पर एग्जाम में प्रवेश करते हैं।
<coughs> एग्जाम देने के लिए बैठते हैं सीबीटी एग्जाम में, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में। लेकिन देखिए इसमें क्या दुर्भाग्य कहिए या जो भी कहिए, आप लोग का ही ये रिजल्ट था, आप ही लोग परीक्षा दिए थे, हम तो दिए नहीं थे, है ना। सिर्फ आठ हज़ार सात सौ इक्यानवे कैंडिडेट ही क्वालिफाइड हुआ, जबकि सीट कितना है दस हज़ार सात सौ नौ। अब देखिए दस हज़ार सात सौ नौ सीट था, कम से कम बहुत ज़्यादा कैंडिडेट पास करते, मतलब छियालीस हज़ार पर एग्जाम देते तो कम से कम बीसों हज़ार तेईसों हज़ार, <coughs> लेकिन यहाँ पर सीट से भी कम कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया है, ये चीज़ है। अब यहाँ पर आप लोग के मन में दो प्रश्न भी आते होंगे, क्या प्रश्न कि किस आधार पर क्वालिफाई कर दिया गया, किस आधार पर मार्क को बढ़ा दिया गया। तो नॉर्मलाइजेशन वहाँ पर प्रक्रिया दिखाया है। अब ये नॉर्मलाइजेशन, पूरी नॉर्मलाइजेशन की क्या सिस्टम है वो मुझे भी नहीं समझ में आया है पूरा डिटेल्स में, मैं क्यों आप लोग को बता दूं। और इसके रिगार्डिंग हम वीडियो इसलिए भी नहीं बनाए हैं क्योंकि मुझे खुद इनका नॉर्मलाइजेशन का प्रक्रिया समझ में नहीं आया कि ये किस तरह से नॉर्मलाइजेशन करके नंबर को बढ़ाए हैं, नंबर को घटाए हैं, इसलिए हम कभी चर्चा ही नहीं किए क्योंकि मेरे पास इनका जानकारी ही नहीं है। इस फार्मूला को हम आज तक समझ ही नहीं पाए हैं। तो अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो डिपार्टमेंट से पता करिए, क्योंकि सब कुछ तो वहीं से होता है, हम मेरे पास नॉलेज इनके बारे में नहीं है, इसलिए हम आपको कभी वीडियो हम नहीं डाले हैं। बहुत सारे लोग वीडियो डाले भी हैं नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन, लेकिन मेरे जानकारी में नहीं है, इसलिए हम पिछले वीडियो में भी नहीं डाले थे। बस आप लोग कितना जानकारी दिए थे कि नॉर्मलाइजेशन में मार्क बढ़ता भी है और घटता भी है, ये बात ज़रूर हम बताए थे। तो वही प्रोसेस हुआ, बढ़ा और घटा। अब इन्हीं में जिन लोगों का मार्क्स यहाँ पर बढ़ा बढ़ा, जिनका घटा घटा, आप लोग इन्हीं के रिगार्डिंग फ़ोन करती हो तो आप लोग से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे पास नॉलेज नहीं है इसके बारे में, आप आगे आ, जिनके पास जानकारियाँ हैं उनसे पूछ लीजिए, या फिर आप लोग बीटीएससी की तरफ से वैकेंसी जारी किया गया है तो इनसे आप लोग पता कर सकते हैं। ये आपका अधिकार है, जानने का अधिकार है, ऐसा नहीं कि आपको जानने का अधिकार नहीं, आप जानने का अधिकार है भाई, आप समझ सकते हैं, जान सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ है। <coughs> अब इन लोगों को बुलाया गया है तो इन लोगों को सोलह तारीख से काउंसलिंग लेना है। जो काउंसलिंग यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, सत्यापन होगा दस्तावेज का, डॉक्यूमेंट का, जो दो पाली में होगा, पटना में होगा। अब यह पटना में कहाँ पर होगा, यानी कि स्थान कहाँ है, किस तारीख में किन को जाना है, किस पाली में किसको जाना है, ये चीज़ के लिए सूचना आपको अलग से प्रकाशित किया जाएगा वेबसाइट पर। तो वेबसाइट आप लोग बीटीएससी सर्च करिएगा तो आपको मिल जाएंगे, है ना। तो इस वेबसाइट पर आपको अलग से मिल जाएगा। उम्मीद करिए कि कल से परसों तक हो ही जाएगा, क्योंकि आज बारह है, फिर आपको तेरह चौदह पंद्रह सोलह, चार दिन बचा है, सोलह से होना ही है। तो कल या तेरह या फिर चौदह तक में आपका लिस्ट आ जाएंगे, संभावना है, ठीक है, ये चीज़ है। <coughs> तो आप लोग समझ गए होंगे। अब जब आइएगा तो डॉक्यूमेंट लेकर आना है, क्योंकि डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा, तो दो सेट फोटो कॉपी करना है। क्या करना है, फोटो कॉपी करा लेना है।
<coughs> छाया प्रति का है कि दो सेट सभी डॉक्यूमेंट का दो दो फोटोकॉपी कराने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पर दो दो फोटोकॉपी कराने के लिए बोल रहा है, लेकिन मैं कहूँगा फ्रेश फ्रेश तीन तीन फोटोकॉपी करा लीजिएगा, एक एक्स्ट्रा में रखिएगा। एक एक्स्ट्रा में इसलिए रखना चाहिए कि कभी खो गया, बाय the way mistake सब लोगों से होता है, तो एक्स्ट्रा करके चलना चाहिए लोगों को, है ना, ये चीज़। हाँ, जितना भी डॉक्यूमेंट है सबका ओरिजिनल लेके आइएगा, फोटोकॉपी से काम नहीं चलेगा, ओरिजिनल लेके आइएगा और उसका फोटोकॉपी दो सेट मांगा है तो तीन सेट करवा लीजिएगा, एक एक्स्ट्रा करके फोटोकॉपी कराना है, ठीक है। अब इसमें क्या लेके आना है, देखिए लेके आना है मैट्रिक का प्रमाण पत्र। अब मैट्रिक का जो प्रमाण पत्र है एक मूल प्रमाण पत्र है, ये ये चीज़ का जिक्र कर रहा है, ये चीज़, और आपको एक मार्कशीट होता है ये चीज़, तो ये दोनों चीज़ तो आपको लेके आना ही आना है। वैसे आपको यहाँ पर सिर्फ प्रमाण पत्र लिखा है तो आपको सिर्फ मूल प्रमाण पत्र मांगा जाएगा, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन ले करके आना है, ले करके फोटोकॉपी करा करके आना है। चूँकि अगर मांग दे तो घर से लाने के लिए नहीं ना जाओगी, इसलिए बैग में फाइल में जो भी हो लेके आना है, इतना तो आप लोग समझ ही रही होगी, ठीक है। तो मैट्रिक का डॉक्यूमेंट ले लेंगे। <coughs> अब देखिए यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र कह रहा है, तो निवास प्रमाण पत्र मतलब आवासीय रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, तो आपने ऑनलाइन करने टाइम में जो दिया था वही लेकर के आना। <clears throat> अगर जो स्टूडेंट न्यू बनाए हो तो न्यू भी लेके आना, लेकिन साइड में रखे रहना, आपको लेगा वही वाला जो आपने ऑनलाइन करने टाइम में दिया था। इसमें जिक्र किया गया है, आप लोग देख लीजिएगा। फोटो युक्त पहचान पत्र कहने का मतलब हो गया कि आधार कार्ड आप, आप लोग कम से कम ले लीजिएगा, और जिन जिन प्यारे सिस्टर के पास पैन कार्ड हो तो वो पैन कार्ड भी लेके आना, आधार कार्ड भी ले लेना, पैन कार्ड भी ले लेना। <coughs> आधार कार्ड की जरूरत पड़ेगा लेकिन पैन कार्ड ले लेना, ये नहीं तो वो तो काम चलिए जाएगा, है ना। तो एक्स्ट्रा कर करके डॉक्यूमेंट है तो लेके आना है, ये नहीं कि हाँ जो लिखे हैं उतना ही लेके, नहीं, जो डॉक्यूमेंट है ना लेके आना है। अब देखिए शैक्षणिक में कह रहा है कि एएनएम उत्तीर्णता प्रमाण पत्र यानी कि औपबंधिक प्रमाण पत्र, तो जो आप एएनएम का जो आपका सर्टिफिकेट है वो लेके आ जाना है। एएनएम के सभी उत्तीर्ण विषय से अंक पत्र यानी कि एएनएम का दो साल का होता है ना, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का मार्कशीट लेके आ जाना है। रजिस्ट्रेशन कार्ड लेके आ जाना है, जिसका जिक्र यहाँ पर लिखा हुआ है। बिहार परिचारिका यानी कि बीएनआरसी से आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, बीएनआरसी से नहीं होगा तो आपका मान्य नहीं होगा, मैं बता देता हूँ। तो बीएनआरसी वाला रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लेकर के आ जाना है। अब जो कैंडिडेट एससी एसटी है या फिर क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं, ईडब्ल्यूएस जो भी हो, वो अपना जाति जाति प्रमाण पत्र क्रीमी लेयर जो आप लोग बनाए हो वो लेके आना है। ऑनलाइन करने टाइम में जो दिए थे वही लेगा। इसमें लिखा है पंद्रह नौ से लेकर के <coughs> पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस में जो आवेदन आप लोग किए थे इसके बीच में, तो इन इन वाले बीच के आप लोग को लेके आना है, ठीक है। दिव्यांग प्रमाण पत्र भी मतलब उसी डेट वाला जो ऑनलाइन किए थे वही वाला लेकर के आप लोग को आना है। ऑनलाइन जो फॉर्म आपने अप्लाई किया था उसका प्रिंट आउट लेके ज़रूर आना है, और अपलोड किया गया फोटो जो आपने फोटो अपलोड किया था वही पाँच फोटो लेके आना है। कितना फोटो लेके आना है? पाँच। देखिए याद रखिएगा इस पॉइंट को, जो लोग अब ऑनलाइन फॉर्म भरने टाइम में फ़ोटो अपलोड किया था उसी का पाँच फ़ोटो लेकर आना है, कोई दूसरा फ़ोटो लेके नहीं आइएगा। आइएगा तो अपने पर्स में बैग में रखे रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही फ़ोटो। अब आप लोग जिनके पास ये फ़ोटो नहीं होगा तो <coughs> मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ। आप पीडीएफ अगर रखे होंगे ना, पीडीएफ रखे होंगे फॉर्म का, तो उस पर तो फोटो होगा ही, तो उससे भी फ़ोटो आप लोग बढ़िया से निकलवा लीजिएगा। लेकिन वही फ़ोटो का रहा है, ऑनलाइन फॉर्म में अपलोड किया गया फ़ोटो की पाँच प्रति, तो पाँच प्रति का रहा है तो आप पाँच नहीं लेकर के छः सात ले लीजिएगा, एक दो एक्स्ट्रा करके ले लीजिएगा। क्या जा रहा है, पैसा तो उतने लेगा निकालने वाला, सात आठ को बना लीजिएगा, है ना। <coughs> तो ये चीज़ तो मैं बता दिया हूँ, जिनके पास पीडीएफ होगा तो उस पीडीएफ पे से निकाल लेना, अगर आपके पास फ़ोटो नहीं है तो। अगर फ़ोटो है तो उसी फ़ोटो को बना लेना। तो ये सारी चीज़ है, ये डॉक्यूमेंट लेके आना है, टाइम पे पहुंच जाना है, जिस दिन आप लोग को बताया जाएगा ये सब कुछ, ठीक है। आप लोग के लिए जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था वो मैं सब कुछ बता दिया हूँ। हाँ, आपको मैं बता दूँ, आप लोग समय पाना, समय पे नहीं आओगे तो आपको दिक्कत करेंगे डिपार्टमेंट, ठीक है। और सभी बातों को समझ गए होंगे। एक बार मैं पुनः कहता हूँ कि इस नोटिस को आप लोग लगातार दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, दस बार, बीस बार पढ़ लेना, क्योंकि इसी नोटिस में आपके काउंसलिंग के रिगार्डिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग हर एक पॉइंट इसमें लिखा गया है। जैसे कि मुझे जानकारी था, आपको मैं बहुत कुछ क्लियर कर दिया हूँ, और भी पढ़ लेना, खुद से भी क्लियर होगा, ठीक है। जो भी कुछ होगा डाउट वगैरह कमेंट करिएगा, फ़ोन खाली नहीं करिएगा, फ़ोन सब बड़े तबाह हो गए हैं, इतना फ़ोन करते हैं आप लोग, हम कैसे रिसीव करेंगे भाई, अकेला हूँ और आप लोग इतने लोग हो, एक दिन में दो सौ फ़ोन आएगा तो हम क्या करेंगे, अपना भी लाइफ है ना, यूट्यूब पे तो डिपेंड है नहीं, है ना। चलिए ठीक है, सब लोग अच्छे से जाइएगा। जिन लोगों का रिजल्ट हो गया कंग्रेचुलेसन, जिनका रिजल्ट नहीं हुआ घबराने की ज़रूरत नहीं है, पुनः वैकेंसी आएगा, वैकेंसी जैसी नॉलेज में आएगा, वैकेंसी कब तक आ रहे हैं मैं आपको बताऊंगा। और इन लोगों को जिस तरह से मैंने तैयारी करवाया हूँ, तो समय तो नहीं है इस बार न्यू बैच खोलने का, इसलिए मैं बैच का अनाउंसमेंट नहीं कर रहा हूँ, टाइम ही नहीं है। आप जैसे नया बैच खोलेंगे तो आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। लेकिन उम्मीद कम है कि मैं बैच इस बार खोलने वाला हूँ, क्योंकि समय का बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, ठीक है, इसलिए चलिए सभी को धन्यवाद।